Good morning, good morning dear students, welcome once again on Make It Easy YouTube channel, जहां पर बच्चों हम general science के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं कंटिन्यूअसली। और इसमें हमारा जो अभी टॉपिक चल रहा है वो है इकोलॉजी, यानी कि पारिस्थितिकी या इकोसिस्टम, ठीक है। तो बच्चों इसमें दो क्लासेस हो चुकी हैं ऑलरेडी, जिसमें हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया था। आज ये इसकी आखिरी क्लास है, थर्ड पार्ट होगा ये इकोलॉजी का, ठीक है। तो टॉपिक वाइज क्वेश्चन चल रहे हैं, चलते रहेंगे इसी तरीके से, ठीक है। तो एक बार जरा क्लास को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, क्लास को शेयर भी कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए ताकि हम आगे बढ़ सकें, ठीक है। चलिए ज्यादा समय ना गवाते हुए क्वेश्चन शुरू करते हैं। Desert have phytophytes, ठीक है, एक सेकेंड। डेजर्ट जो होता है बच्चों उनमें फ्रेटोफाइट्स पाए जाते हैं, यानी कि वो पौधे जो कि कहां उगते हैं, कहां, रेगिस्तान में। डेजर्ट मतलब रेगिस्तान में, ठीक है। तो इन प्लांट के साथ क्या होगा, क्या खासियत होती है इन प्लांट्स की, वो ये पूछ रहा है क्वेश्चन में। Good morning, good morning. तो फ्रेटोफाइट्स जो होते हैं बच्चों, आप याद रखना बच्चों, ऐसे पौधे होते हैं जिन्हें हम मरुपादप कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? मरुपादप, यानी कि वो पौधे जो कि कहां उगते हैं, जो कि कहां उगते हैं, वो रेगिस्तान या बहुत ही कंकरीली जमीन में, बहुत ही पत्थर वाली जमीन में उगते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है? इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है कीकर। कीकर का पेड़ नीम के जैसा होता है, या बबूल का पेड़, या बबूल का पेड़, ये इसके सबसे अच्छे एग्जाम्पल है बच्चों, ठीक है। कल एक हमने पढ़ा था बच्चों जेरोफाइट्स, अगर आपको याद हो, एक हमने पढ़ा था जेरोफाइट्स, ये भी रेगिस्तान के पौधे हैं, ठीक है, ये भी रेगिस्तान के पौधे हैं, लेकिन जेरोफाइट्स में और फेरोफाइट्स में आपका जो मेन फ्रेटोफाइट्स जो होता है, इनमें मेन फर्क ये है बच्चों कि जेरोफाइट्स और फ्रेटोफाइट्स जो हैं ये थोड़े लंबे होते हैं, ये वृक्ष जैसे होते हैं, जैसे वृक्ष होता है, और ये पौधे थोड़े छोटे होते हैं, ठीक है। इनकी लंबाई लगभग लगभग बच्चों ये मानकर चलिए आप, लगभग लगभग आपका 15 फीट तक हो सकती है, 15 से 20 फीट तक, और ये आपके 7 से 8 फीट तक मैक्सिमम हो सकते हैं, 7 से 8 फीट तक, ठीक है। तो जेरोफाइट्स का बड़ा अच्छा एग्जाम्पल क्या था बच्चों? कैक्टस। मैंने बताया आपको, कैक्टस जितने भी नोकीले पौधे होते हैं ना, जिन्हें घरों में भी हम सुंदरता के लिए लगा लेते हैं, ठीक है, हाँ। तो कैक्टस ऐसा पौधा है जेरोफाइट्स का जो कि अपने तने में क्या करता है, पानी का संचय करता है और लंबे समय तक ये पानी उसमें बना रहता है, तो इसलिए जेरोफाइट्स को बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। लेकिन फ्रेटोफाइट्स की एक खासियत क्या है, आइए इसके बारे में देखते हैं। फ्रेटोफाइट्स ध्यान से देखना, हमारी जमीन में ये जो आपकी सबसे ऊपरी परत है, ठीक है, यहां तो मिट्टी है, और इस मिट्टी के नीचे जब मिट्टी के ऊपर ये बारिश होती है बच्चों, तो मिट्टी में एक नमी आ जाती है, तो सॉइल मॉइस्चर पाया जाता है। तो ये जो हम कि कभी कभार गमले में यानी कि कोई पौधा बोने के लिए हम जमीन खोदते हैं तो अंदर से हम देखते हैं जमीन थोड़ी सी नम है, नमी है उसमें, तो वो पौधे को जब हम अंदर डालेंगे तो मॉइस्चर वाली सॉइल यानी कि मिट्टी में जाकर फिट होगी, ठीक है। तो इसे कहते हैं वेडोज जोन। क्या कहते हैं बच्चों इसे? इसे कहते हैं बच्चों वेडोज जोन, ठीक है। यहां पे सिर्फ नमी होती है, पानी नहीं होता। अब वेडोज जोन के इन्हें इसे अनसैचुरेटेड जोन भी कहते हैं बच्चों। अब इसके ठीक नीचे बच्चों ध्यान से देखना, कैपिलरी फ्रिंज होंगी, यानी कि छोटी छोटी नलियां होंगी, यानी कि अगर बहुत नीचे तक खोद के देखें तो फिर बाद में इस तरह की छोटी छोटी नलियां आपको जमीन के अंदर मिलती हैं इस तरीके की ये। और ये जो आपकी कैपिलरी फ्रिंज है, ये छोटी छोटी नलियां हैं, इनके ठीक नीचे आपको मिलेगा वाटर टेबल। क्या मिलेगा बच्चों? वाटर टेबल, वाटर टेबल मिलेगा आपको, ठीक है। और इस वाटर टेबल के नीचे होता है फेरिएटिक जोन। क्या होता है बच्चों? फेरिएटिक जोन, याद रखिएगा। ये सैचुरेटेड जोन होता है, इसमें पानी ही पानी होता है। तो ये है वो भूमिगत जल, ये है वो भूमिगत जल। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं आप, ऐसे भी समझ सकते हैं। मान लीजिए ये आपकी भूमि है, ये आपकी कोई नदी है, ये आपका पहाड़ है, इस तरीके से। तो मान लीजिए इस नदी में यहां तक पानी है, यहां तक ये पानी है मान लीजिए, तो ये और ये पानी जो है ना नीचे भी ऐसे होगा, जमीन के नीचे भी होगा, पहाड़ के नीचे भी ऐसे होगा। तो इस पानी को हम कहते हैं वाटर टेबल, वाटर टेबल। और इस वाटर टेबल के नीचे पूरा भूमिगत जल होगा, तो ये वाला पोर्शन पूरा भूमिगत जल है। तो हमारे ये जो, ठीक है, हाँ, फ्रेटोफाइट्स नाम के जो पौधे हैं, ठीक है, जल भरू, ठीक है, जल जो होता है उसे प्राप्त करने के लिए अपनी जड़ें नीचे तक लेके जाते हैं। ये जड़ें हैं, देखिए यहां तक ये जड़ें लेके जाते हैं और इन जड़ों से पानी का शोषण अवशोषण करते हैं, ठीक है, अवशोषण करते हैं। फिर से सुन लीजिए, फिर से सुन लो मेरे बच्चों, ठीक है, ध्यान से सुन लो कि जो हमारे कौन से पौधे हैं, जो हमारे पेड़ हैं फ्रेटोफाइट्स, इनकी खास बात यह है कि ये जमीन पर लगने के बाद इनकी बहुत लंबी लंबी जड़ें होती हैं जो कहां तक पहुंचती हैं, सैचुरेटेड जोन तक या फिर फेरिएटिक जोन तक। वहां से पानी को सोखना इनका काम होता है। तो ये जो बबूल का कीकर का पौधा होता है, सॉरी पेड़ होता है, इसकी जड़ें बहुत गहरी होती हैं, ठीक है। तो राजस्थान में जाएंगे आप या दिल्ली साइड भी बहुत हैं, ठीक है, हरियाणा में भी काफी हैं, ठीक है, गुजरात की तरफ बहुत है। तो यहां पर बबूल और कीकर बहुत पाया जाता है, ये नीचे तक होते हैं। अब इनकी खासियत क्या है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है, याद रखना बच्चों, इनकी खासियत क्या है बच्चों, ये कह रहा है सकलेंट स्टेम, ठीक है, यानी कि रसीला तना होता है, नहीं, ये जेरोफाइट्स का होता है बच्चों, ये जेरोफाइट्स का होता है। लिपिड एक्यूमुलेशन इन लीव्स, यानी कि लिपिड जो तरल पदार्थ हैं उनकी, आपने देखा है ना कुछ पत्तियों में तरल पदार्थ होते हैं, यानी कि अगर उन्होंने दबा दिया उसमें से पानी जैसा निकलता है, तो क्या इसकी पत्तियों में पानी का संचय होता है, लिपिड का संचय होता है? नहीं। 20 से 30 फीट टैप रूट के साथ, ठीक है, बिल्कुल सही है, ये इसका सही आंसर होगा। इनकी लंबाई 20 से 30 फीट होती है बच्चों। वेरी गुड, एक बच्चे ने आंसर दिया भी है बल्कि, शाबाश बच्चों शाबाश। ठीक है, छोटा होता है लाइक स्पाइन, नहीं, ये नहीं होगा, छोटा नहीं होता, तो इसका सही आंसर सी होगा। ठीक है, अब यहां से कई चीजें हमें पता चल गई। ठीक है, अगला question, cactus is referred as, लीजिए क्वेश्चन आ गया, कैक्टस, आंसर देंगे सभी बच्चे। कैक्टस किस कैटेगरी में आता है? हाइड्रोफाइट्स, मीजोफाइट्स, जेरोफाइट्स या एपीफाइट? ये तो आपको अब समझ में आ ही गया होगा कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। बताइए बच्चों बताइए, cactus is referred as hydrophyte, mesophyte, xerophyte या एपीफाइट? आंसर करें बच्चों, क्या होगा? शाबाश। हाँ, एलोवेरा टाइप से होता है, ये छोटे छोटे पौधे होते हैं, उनकी पत्तियों में पानी भरा रहता है, ठीक है, उसे लिपिड कहते हैं, एक्चुअली वो पानी नहीं होता। बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, इसका आंसर होगा जेरोफाइट्स। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही आंसर दिया आपने, शाबाश बच्चों। ये मैं आपको पीछे समझा ही चुका हूं। वेरी गुड, वेरी गुड बेटा। अब ये क्वेश्चन कभी गलत नहीं होना चाहिए आपसे। मैं आपको हर प्रकार के पौधों के बारे में बता चुका हूं बच्चों। जलीय पौधे, ये जो आपके हाइड्रोफाइट्स है जलीय पौधे हैं, ठीक है, हाँ जलीय पौधे, बाकी सब मैं आपको बता चुका हूं। अगला question, competition for food, light and space is most severe in, ठीक है, खाने का कंपटीशन, रोशनी का कंपटीशन और स्पेस का कंपटीशन सबसे ज्यादा कहां देखने को मिलेगा? असल में हम पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में बात कर रहे हैं, जो हमारा इकोलॉजिकल सिस्टम होता है, उसमें खाना, रोशनी और स्पेस हमेशा इसके लिए कंपटीशन चलता है। क्वेश्चन आया हुआ है किन तीन चीजों के लिए कंपटीशन चलता है, ठीक है, तो उसमें आपको तीन तीन ऑप्शन मिलेंगे, जैसे यहां फूड, वाटर, स्पेस कर देगा, या फिर कर देगा वाटर, लाइट, स्पेस, इस तरीके से कर देगा। तो आपको याद रखना है ये तीन चीजों का हमेशा क्या चलता है, कंपटीशन चलता है पारिस्थितिकी तंत्र में। होता है ना कि धूप में जानवरों को ज्यादा से ज्यादा रहना है, पेड़ भी याद रखना पारिस्थितिकी तंत्र में हर चीज काउंट होगी, पेड़, जानवर, जितनी भी चीजें हैं वहां पर, ठीक है, बायोटिक, एबायोटिक, ये सब मैं आपको बता चुका हूं। ओके। <laughs> ठीक है, अब ये कह रहा है कि सबसे ज्यादा ये खतरनाक कंपटीशन कहां होगा, कहां ये कंपटीशन खतरनाक हो जाएगा? Distantly related species growing in different habitats, यानी कि विभिन्न आवासों में उगने वाली दूर से संबंधित प्रजातियां। ठीक है, वे प्रजातियां जो बढ़ रही हैं, अलग अलग प्रजातियां हैं, लेकिन उनमें बहुत दूर का संबंध है, डिस्टेंटली रिलेटेड, बहुत दूर का संबंध है। जैसे मैं आपसे कह दूं चिड़िया और रेप्टाइल, इनमें दूर का संबंध है, विकास एक ही से हुआ है लेकिन इन दोनों में दूर का संबंध है। तो distantly related species growing in different habitat, दूर के रिश्तेदारों में जो कि अलग अलग जगह रहना है, तब कंपटीशन ज्यादा होगा। या closely related species growing in the same area और नीचे, या वो बच्चों जो कि क्लोजली रिलेटेड हैं प्रजातियां एक दूसरे से और सेम एरिया में रह रही हैं, उनके बीच ज्यादा कंपटीशन होगा। क्लोजली रिलेटेड हैं लेकिन डिफरेंट डिफरेंट एरिया में रह रही हैं, तब कंपटीशन ज्यादा होगा इन तीन चीजों के लिए। या फिर दूर के रिश्तेदार हैं और एक ही जगह रह रहे हैं। अब देखो खुद सोचो, अगर एक ही पारिस्थितिकी तंत्र में सारे जानवर शाकाहारी हो गए तो सब जानवरों में मारामारी हो जाएगी या नहीं? किस चीज के लिए? घास को लेके, है ना, स्पेस को लेके। तो याद रखना बच्चों, कंपटीशन फूड का, लाइट का और स्पेस का तब होता है सबसे खतरनाक, सबसे ज्यादा तब होता है जब सारे एक जैसे हो, क्लोजली रिलेटेड हो और क्लोजली रिलेटेड हो और बच्चों सेम एरिया में रह रहे हो, सेम नीचे में रह रहे हो। तो इसका आंसर है बी। यह कहलाता है टफ क्वेश्चन, टफ। लेकिन आप में से कुछ बच्चों ने आंसर दिया है, वेरी गुड, अच्छी बात है, बहुत मतलब अच्छे से बच्चों ने आंसर दिया है, बहुत बढ़िया बेटा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों, the normal lapse rate of temperature of earth's atmosphere drops to 0 degree centigrade at the, ठीक है, यानी कि जो आपका तापमान में कमी आती है ना, आपको यह याद रखना है कि जब अर्थ के एटमॉस्फेयर में हम ऊपर चलते चले जाते हैं तो तापमान में गिरावट आती है, तापमान में गिरावट आती है। तो कहां पर तापमान का जो लैप्स है, जो कमी है, उसका जो रेट ऑफ टेम्परेचर का लैप्स है बच्चों, वो 0 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। कहां पर? Upper part of ionosphere, upper boundary of the troposphere, lower part of the mesosphere या अपर बाउंड्री ऑफ स्ट्रेटोपॉज। चलिए बताइए क्या होगा आंसर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल दीपक, बहुत अच्छी बात पकड़ी आपने, बिल्कुल बिल्कुल। बताइए क्या आंसर होगा इसका? Normal lapse rate of temperature पृथ्वी के वातावरण में 0 डिग्री सेंटीग्रेड कहां पर होता है? कहां पर होता है बच्चों बताइए, चलिए कहां पर होता है? याद रखना बच्चों, हाँ क्या होगा इसका आंसर? याद रखना अपर बाउंड्री ऑफ ट्रोपोपॉज, ये अपर बाउंड्री ऑफ ट्रोपोपॉज, इसका आंसर बी होगा बच्चों। जो ट्रोपोस्फेयर होता है सबसे अर्थ मान लीजिए ये है, और इसके चारों तरफ पहली जो परत है वो ट्रोपोस्फेयर है, ट्रोपोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर है, ठीक है। तो लैप्स क्या होगा, जैसे जैसे हम पृथ्वी से ऊपर बढ़ेंगे तापमान में गिरावट आएगी, और इसकी अपर लेयर के पास ये गिरावट जो है वो 0 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हो जाएगी। यहां पर इस एरिया में, इस पूरे एरिया में 0 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास जो है तापमान घटेगा, उसका घटने का रेट जो है, जो दर है वो 0 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगी। हाँ अपर ट्रोपो, बिल्कुल सही बच्चों, बिल्कुल सही, इसका आंसर बी होगा, बी। ये मुश्किल क्वेश्चन है बच्चों, मैं आपको मुश्किल क्वेश्चन भी तो बताऊंगा ना, आसान तो हो ही रहे हैं। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है बच्चों, एनसीईआरटी का क्वेश्चन, बहुत क्वेश्चन है इसमें एनसीईआरटी के, याद रखिएगा। अगला question, lithosphere consist of, lithosphere इसे कहते हैं स्थल मंडल, ये कोई वो नहीं है बच्चों, याद रखना, ये कोई पर्यावरण जो पृथ्वी का वातावरण है उसकी कोई परत नहीं है, ये बिल्कुल अलग है, स्थल मंडल, स्थल मंडल याद रखिएगा बेटा। एक्सोस्फीयर में तो टेम्परेचर बहुत हाई होता है, एक्सोस्फीयर में टेम्परेचर बहुत हाई होता है, अभी समझाऊंगा, एक क्वेश्चन आएगा, अभी देखेंगे बेटा हम उसे, ठीक है, don't worry. चलिए चलिए आंसर दीजिए, आंसर दो बेटा, क्या होगा इसका? शाबाश, चलिए आंसर दीजिए बच्चों, क्या होगा इसका? C, C, crust and the upper most solid mantle, ठीक है। देखिए मैं आपको बता देता हूं स्थल मंडल होता क्या है। देखिए पृथ्वी पे सबसे ऊपर पाया जाता है, ये तो है आपका ओशन, समुद्र, ये तो है समंदर आपका, ठीक है। अब इसके नीचे, समंदर के नीचे जो पृथ्वी की परत है, यानी कि ये वाली, यानी कि ये वाली जो परत है ये, यहां से यहां तक ये जो पूरी परत है ये वाली, इसे कहते हैं समुद्र के नीचे आने वाली परत, पृथ्वी की ठोस परत, ठीक है। ये बहुत हार्ड होती है बच्चों, ठीक है, ठोस परत, ठीक है। उसके नीचे क्या होता है बच्चों? उसके नीचे होता है बच्चा एस्थेनोस्फीयर। ये इंपॉर्टेंट है, पूछ लेता है कि अगर ऊपर से हम अंदर की तरफ जाएंगे तो एस्थेनोस्फीयर की स्थिति कौन से नंबर पर आएगी? तो आप बताएंगे पहले ओशन आएगा, फिर आएगा ओशनिक क्रस्ट, क्रस्ट कहते हैं परत को, यानी कि जो ठोस परत है बहुत हार्ड होती है, और फिर एस्थेनोस्फीयर ये आएगा आपका, ठीक है। अच्छा, अब लिथोस्फीयर क्या होता है बच्चों? लिथोस्फीयर के लिए ये देखिए, जहां ओशन के अलावा पहाड़ की ऊंचाई से लेके कहां तक बच्चों, अपर लेयर ऑफ मेंटल तक। तो बिल्कुल सही आंसर दिया आपने, बिल्कुल सही आंसर दिया है। क्रस्ट, पूरा क्रस्ट और अपर मोस्ट सॉलिड मेंटल, ठीक है, यानी कि पूरा तो क्रस्ट आ जाए बच्चों, यानी कि ये पूरा क्रस्ट आ गया, देखिए ये क्रस्ट पूरा, ये पूरा क्रस्ट आ गया बच्चों यहां तक। और उसके बाद ये अपर लेयर है जो है आपकी, ये वाली अपर लेयर, ये वाली, ये लेयर बच्चों, ये वाली, इसे कहते हैं मेंटल की ऊपरी लेयर, ठीक है। और मेंटल की ऊपरी लेयर और प्लस एस्थेनोस्फीयर को मिलाकर बनता है कंप्लीट मेंटल। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो लिथोस्फीयर क्या होता है? ऊपरी परत, ठीक है, किसकी? ऊपरी परत क्रस्ट की, पूरी पूरी क्रस्ट और अपर मोस्ट सॉलिड मेंटल। अच्छा, एस्थेनोस्फीयर के नीचे कोर होगी बच्चों। अब कोर के दो भाग होते हैं, एक तो होती है बिल्कुल पृथ्वी के केंद्र के पास वाला भाग जो कि सॉलिड होता है, और एक इससे ऊपर वाला भाग होता है जो कि आपका लिक्विड होता है, लिक्विड। और ये लिक्विड जो है इस कोर का चक्कर लगाता रहता है, इस कोर का चक्कर लगा रहता है। पृथ्वी में जो मैग्नेटिक इफेक्ट है वो इसी लिक्विड के घूमने की वजह से माना जाता है। समझ में आ गई बात? तो एक्चुअली जो हमारी पृथ्वी है उसका प्रथम भाग जो है, सबसे ऊपर वाला भाग है, वो लिथोस्फीयर कहलाता है। लिथोस्फीयर में क्या होता है कि क्रस्ट पूरा और मेंटल की ऊपरी लेयर होगी, ठीक है। अब मेंटल क्या है? मेंटल क्या है बच्चों? अपर एंड लोअर लेयर, यानी कि मेंटल की ऊपरी और लोअर लेयर जो है बच्चों, लोअर लेयर। अब ये जो लोअर लेयर है इसे हम क्या कहते हैं? एस्थेनोस्फीयर कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? एस्थेनोस्फीयर। ये जो लोअर लेयर है और अपर मिलाकर ये पूरा मेंटल बनता है। उसके बाद कोर है, कोर के दो हिस्से हैं, एक सॉलिड है एक लिक्विड है, एक सॉलिड है एक लिक्विड है। तो याद रखना आपका यहां से 0 किलोमीटर स्टार्ट होगा और ठीक पृथ्वी के केंद्र पर 6378 किलोमीटर इसकी त्रिज्या के अलोंग बढ़ने पर ये सारी चीजें मिलेंगी।
ठीक है, हाँ मीजोस्फीयर सबसे ठंडा होता है, बिल्कुल सही कह रहे हो उत्कर्ष आप, लेकिन एक्सोस्फीयर जो होता है वो बहुत गर्म होता है। उसमें जब कोई बॉडी आती है या कुछ एंट्री करता है ना, तो जो है आपका फ्रिक्शन की वजह से, हीट की वजह से खत्म हो जाता है। बताऊंगा अभी आगे बात करेंगे इस बारे में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन। यहां पे भी आप देख सकते हैं लिथोस्फीयर क्या है बच्चों। लिथोस्फीयर पूरा क्रस्ट है और उसका अपर मेंटल है, ये देखिए ध्यान से, ठीक है। क्रस्ट हम देख सकते हैं, हम जिस पर चलते हैं वो क्रस्ट होता है बच्चों, याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। If tropical rain forest, ओ एक सेकंड बेटा, एक सेकंड यार, ये इसके ऊपर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, ध्यान से सुनिएगा। If tropical rain forest is removed, अगर आपके उष्ण कटिबंधीय वर्षावन जो है, उष्ण कटिबंधीय वर्षावन जो है बच्चों, अगर उन्हें हटा दिया जाए, काट दिया जाए, तो क्या होगा? It does not regenerate quickly, तो वापस उगने में ये बहुत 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 समय लगा देगा, बहुत समय लगा देगा। As compare to a tropical deciduous forest, शुष्क पर्णपाती वन की अपेक्षा। यानी कि मान लीजिए एक आपका सदाबहार वन है जिसे हम क्या कहते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, सदाबहार, जैसे अमेज़न के जंगल है ब्राजील में, ठीक है, अफ्रीकन कंट्रीज में। और एक है शुष्क पर्णपाती वन, जैसे कि हमारे उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, इन इलाकों में है, ठीक है। अब इन दोनों को एक ही दिन एक साथ पूरा एक एरिया साफ कर दिया मान लीजिए, तो क्या होगा बच्चों, जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है वो ज्यादा समय ले लेगा उगने में वापस, ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा समय ले लेगा। किसके कंपेयर में? ट्रॉपिकल डिडीसियस फॉरेस्ट, यानी कि शुष्क पर्णपाती वन की अपेक्षा, ठीक है। हाँ, शुष्क पर्णपाती वन की अपेक्षा। क्या कारण है इसका? इसका कारण पूछ रहा है। कारण पहला कह रहा है the soil of rain forest is deficient in nutrients. जो मिट्टी है सदाबहार वनों की, वो उसमें पोषक तत्वों की कमी पाई जाती है, पहला कारण यह हो सकता है। दूसरा, हाँ, propagules of the tree in the rain forest have poor viability. वर्षावन, ठीक है, वर्षावन में जो पेड़ों का प्रसार होता है ना, आगे जो बढ़ते हैं वो बहुत कम बढ़ते हैं, दूसरा कारण यह हो सकता है। तीसरा, the rain forest space are slow growing, जो रेन फॉरेस्ट का स्पेस है वो बहुत धीरे धीरे बढ़ता है, और चौथा, exotic species invade the fertile soil of rain forest. कुछ विषैली प्रजातियां हैं पेड़ पौधों की जिन्होंने रेन फॉरेस्ट की, वर्षा वनों की जमीन को खराब कर दिया है। चलिए आंसर दीजिए। पहला क्या है बच्चों, क्या मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी है, ठीक है, या स्पेस जो है वो, यानी कि वहां पर प्रसार जो है वनों का वो धीरे धीरे होता है, किसकी वजह से, किसकी वजह से होता है बच्चों? पुअर वायबिलिटी की वजह से, या फिर रेन फॉरेस्ट का जो स्लो स्पेस है वो बहुत धीरे धीरे बढ़ता है, ठीक है, या फिर कुछ जहरीली प्रजातियों के कारण मिट्टी जो है बच्चों, मिट्टी इन वनों की वो खराब हो जाती है। चलिए आंसर दें, देखिए कौन देगा इसका आंसर। क्या हो गया Utkarsh? B, C, C, B लग रहा है आपको। मेरे ख्याल से क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। वर्षा वन जो आपके होते हैं, जिन्हें सदाबहार वन भी कहा जाता है, अगर उन्हें काट दिया जाए और एक तरफ शुष्क पर्णपाती वन जो कि हमारे भारत में सबसे ज्यादा यही है बच्चों, ट्रॉपिकल डेडिसियस फॉरेस्ट यही है, क्योंकि इस बड़े क्षेत्र पर है, इन्हें काट दिया जाए तो आप देखेंगे जो वर्षा वन है वो देर से होंगे। अब उसका कारण क्या है, उसका कारण समझिए बच्चों, ध्यान से समझने, यहां से कई क्वेश्चन होंगे आपके। पहला, ये रीइंफोर्स्ड लेयर है बच्चों, लेयर रीइंफोर्स्ड लेयर है, ध्यान से देखिएगा। लेयर मतलब जो वर्षा वन होता है उनमें कई लेयर पाई जाती है। सबसे पहली लेयर होती है इमरजेंट लेयर, दूसरी लेयर होती है बच्चों कैनोपी लेयर, तीसरी होती है अंडर स्टोरी लेयर और चौथी होती है फॉरेस्ट फ्लोर। ये चार लेयर पाई जाती है अमेज़न के जंगलों में, चार लेयर। पहली लेयर इमरजेंट लेयर में क्या होगा, सबसे ऊपर वाला आपका पेड़ होगा, सबसे ऊंचा वाला पेड़ होगा जो सबसे ज्यादा सूरज की रोशनी को बर्दाश्त करता है, उसके अंदर सबसे ज्यादा रहता है। इसका नाम मैंने आपको कल बताया था, इसका नाम मैंने आपको कल बताया था, मुझे याद नहीं, आपको पता नहीं याद है या नहीं। बताइए वो कौन सा वन है वर्षा वनों में जो सबसे ऊंचा होता है और सूरज की रोशनी में सबसे ज्यादा देर तक, या कहूं सबसे ज्यादा उपभोग सूरज की रोशनी का यही करता है। उसके बाद इससे ठीक इसकी आधी ऊंचाई के आसपास कैनोपी लेयर होती है बच्चों, कैनोपी लेयर होती है। इस लेयर का मतलब है कि इस लेयर में वो वृक्ष होंगे जो इमरजेंट लेयर के वृक्षों से छोटे होंगे। उसके बाद बच्चों ये भी कैनोपी है, एक्चुअली ये भी कैनोपी है। उसके बाद होगा बच्चों अंडर स्टोरी लेयर। ये देखिए ये वाले अंडर स्टोरी लेयर, ये आपके अंडर स्टोरी लेयर है। कैनोपी लेयर जमीन से यहां तक है और ये आपकी कौन सी लेयर है, इमरजेंट अंडर स्टोरी लेयर, ठीक है। जैसे कि केले का पेड़ इतनी हाइट तक के, यूकेलिप्टस। अरे नहीं बच्चों, उसका नाम, उसकी जर्नल कैटेगरी क्या थी, जैसे जेरोफाइट्स होता है ऐसी इसका भी नाम बताया था मैंने, बरगद। पेड़ों के एग्जाम्पल सही दे रहे हो आप, लेकिन उसका जर्नल कैटेगरी। और सबसे तीसरी लेयर होती है बच्चों फॉरेस्ट फ्लोर, ये वाली।
फॉरेस्ट फ्लोर यानी कि जंगल का बिल्कुल निचला हिस्सा। अब नोटिस कीजिए, इतना घना सिस्टम होता है कि सूरज की रोशनी बस यहीं तक जाती है बच्चों, यहीं तक, यहां थोड़ी बहुत यहां जाती है, थोड़ी बहुत यहां। तल तक पहुंचना सूरज की रोशनी का बहुत मुश्किल होता है, बहुत ही मुश्किल होता है। एपिफाइट्स नहीं होता मेरे बच्चे, उत्कर्ष नहीं होता, पर्णपाती वन नहीं है। हाँ बेटा कोकोनट भी होगा, बिल्कुल होगा। कोकोनट का पेड़ छोटा ही है बेटा, वैसे ये केले वेले के पेड़ ज्यादा होते हैं यहां पर, ये फलों के पेड़ है, फलों का पेड़ को इतना ऊंचा थोड़ी होता है, ये होता है बस फलों का पेड़। ओके, हेलियोफाइट अगर आपके याद आए, उसका नाम था हेलियोफाइट, कल मैंने समझाया तो था सब आपको। ओके, तो ये जो सबसे निचला तल है, फॉरेस्ट फ्लोर है, यहां तक धूप नहीं पहुंच पाती, यहां तक धूप बहुत कम पहुंचती है, वेरी लेस और negligible sunlight, sunlight and rain, ठीक है। यहां तक पहुंचने में बहुत दिक्कत होती है, पानी बहुत घने हैं ये जंगल, याद रखना बहुत घने हैं। ऐसा मत समझना अपने आसपास के जंगल, आप जब तक आप देखेंगे नहीं आपको अंदाजा नहीं होगा। तो नीचे तो लगभग अंधेरा ही रहता है, अब अंधेरा रहेगा तो रेन जो है बच्चों वो बड़ी दिक्कत करेगी, इसे भी पहुंचने में टाइम लगेगा। तो क्या होता है बच्चों कि नीचे की जो जमीन है इनमें पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, इनमें पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। सर याद ही नहीं हो पा रहा नेम। अरे बेटा एक दो बार हाथ से लिख के देखो, ऐसे किताब खोल के रटने वाली बात नहीं है, थोड़ा सा लिख के देखो हाथ से। हेलियोफाइट्स किसे कहते हैं, जेरोफाइट्स किसे कहते हैं, एपिफाइट्स किसे कहते हैं, एक लिस्ट बना लो। एक क्वेश्चन कंफर्म है, मैं आपको बता रहा हूं कंफर्म, ठीक है। Plant grow in only light, light heat दोनों चीजें जरूरी होती हैं बेटा। तो नीचे पोषक तत्वों की हो जाती है कमी, इस वजह से अब दोबारा अगर पेड़ उगाने पड़ गए यहां तो बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत समय लगेगा। इसलिए इसका सही आंसर पता क्या है? The soil of rain forest is deficient in nutrient. सुनने में बड़ा अजीब लगता है क्योंकि सदाबहार वन है, बहुत घने हैं, तो फिर मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी कैसे होगी? मैंने बता दिया, पानी भी ठीक से नहीं पहुंच पाता है और धूप भी ठीक से नहीं पहुंच पाती है। समझ में आई बात? हाँ, बहुत मुश्किल हो जाता है, बहुत मुश्किल हो जाता है बच्चों। इस वजह से बच्चों ये आपकी जो है दोबारा उगना, अगर इन्हें काट दिया गया ना तो दोबारा उगना लगभग नामुमकिन है। ये मान के चलिए ये हजारों लाखों सालों का रिजल्ट है, लेकिन यहां इसलिए सदाबहार बना रहता है क्योंकि ये सब हैं, ये सारे वन हैं इक्वेटर के पास, यानी कि भूमध्य रेखा के पास।
भूमध्य रेखा के आसपास है ये सारे वन। अब जो भूमध्य रेखा है प्यारे बच्चों, याद रखना, जो भूमध्य रेखा है उसके आसपास धूप भी खूब अच्छी होती है और बारिश भी बहुत अच्छी होती है, इसलिए सदाबहार वन है। ठीक है, याद रखिएगा। अगला question, in a rain forest, वर्षा वनों में the vegetation that grow under the shade of canopy is known as. चलिए इसका आंसर दीजिए, अब मैं पीछे नहीं दिखाऊंगा और ना ही आप लोग देखेंगे। हाँ, वहां ठीक से खेती नहीं होती, बिल्कुल सही बेटा। ठीक है, फिर से सुनिए, वर्षा वनों में वो पादप, वो पेड़ पौधे जो कि किसके कैनोपी की शेड में उगते हैं, उन्हें क्या कहता है? अब जिसने पिछला डायग्राम ध्यान से देखा है ना, इमेज को अच्छे से स्टडी किया है, वो इसका आंसर देगा। चलिए आंसर दीजिए। कैनोपी के ठीक नीचे कौन सी लेयर, कितनी लेयर है बच्चों वर्षा वनों की? 4 लेयर है। ठीक है, चलिए आंसर दीजिए। डी, फॉरेस्ट फ्लोर। ठीक है, डी आंसर दिया है विजय ने, उत्कर्ष ने, दीपक ने। ठीक है, पीछे देखो वीडियो आप प्लीज बैकवर्ड नहीं करेंगे, अपने मन से अपना ध्यान देखिए कि जो मैं बता रहा हूं उस पर आप कितना ध्यान दे पा रहे हैं। पीयूष ने डी कहा, देखिए 4 ही बच्चे आंसर कर रहे हैं। अब मैं पीछे आपको दिखा रहा हूं, ये देखिए, कैनोपी लेयर के नीचे कौन सा है? Under storey layer. Under storey के नीचे फॉरेस्ट फ्लोर है। तो अनिल राठौड़ ने आंसर दिया है सी, अगर पूरे ईमानदारी से दिया है तो इसका सही आंसर होगा बच्चों अंडर स्टोरी। अंडर स्टोरी सबसे ऊपर क्या होगा बच्चों? क्राउन या कौन सा है बच्चों आपका? Emergent layer. उसके बाद है कैनोपी, उसके बाद है अंडर स्टोरी लेयर, और फाइनली क्या है? Forest floor. Forest floor. ठीक है, अगर इन चीजों में इंटरेस्ट आ जाए ना, सही आंसर अंडर स्टोरी, तो फिर ये चीजें बिल्कुल रियल लाइफ से रिलेटेड, इसलिए बहुत अच्छी लगती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। साल ट्री एक वृक्ष होता है बच्चों, साल बहुत ही मजबूत वृक्ष है। इसके बारे में एक वो भी है कहावत कि 100 साल रहेगा खड़ा, 100 साल रहेगा यह खड़ा, 100 साल रहेगा यह पड़ा। <laughs> ये हम मतलब उत्तराखंड में साल के बहुत पेड़ है, तो यहां पर एक वो है कहावत, और 100 साल रहेगा यह सड़ा, यानी कि एक साल के पेड़ की, एक साल के पेड़ की जो लाइफ है वो लगभग 300 साल होती है। पुरानी पुरानी जो हवेलियां हैं राजस्थान में या यूपी में, बिहार में, तो इनके देखना दरवाजे आज तक भी ज्यों के त्यों हैं, बिल्कुल एज it is है बच्चों, एज it is. और ये इतने मजबूत होते हैं कि मतलब इनको ये सोच ही नहीं सकता कोई कि ये खराब है, इनमें कील ठोकना महाभारत है, इतने मजबूत।
तो ये सब साल के हैं बच्चों। तो साल का जो ट्री होता है बच्चों वो कहां पाया जाता है, कौन से वन में पाया जाता है? Tropical evergreen tree, tropical semi evergreen tree, dry deciduous tree, moist deciduous tree. उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, उष्ण कटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन, ठीक है, या वृक्ष, शुष्क पर्णपाती वन, नम पर्णपाती वन, सदाबहार वन, साल, साल याद रखना बच्चों, साल पाया जाता है कहां पर? साल हमारे जो है वो बच्चों पाया जाता है ड्राई डिडीजियस ट्री पर। ड्राई डिडीजियस ट्री यानी कि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, ठीक है, बिहार, झारखंड, इन क्षेत्रों में एटसेट्रा, इन क्षेत्रों में, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर, इन क्षेत्रों में पाया जाता है बच्चों, ठीक है, समझ में आई बात? तो ड्राई डिसीडस ट्री यानी कि शुष्क पर्णपाती वन, समझ में आ गई बात? शुष्क, नम में नहीं, जैसे बंगाल की तरफ नम पर्णपाती पेड़ पाए जाते नहीं, वहां पे आपका कोकोनट, जूट, इस टाइप की चीजें ज्यादा पाई जाएंगी। यहां पर नमी में नहीं होता है, बहुत सूखे मौसम में होता है, याद रखना। और आपको पता है सूखा मौसम यहीं ज्यादा होता है, ठीक है। हाँ, अगला क्वेश्चन, स्प्रूस एंड सीडर। बेटा स्प्रूस का जो पेड़ होता है उसे हम क्रिसमस ट्री भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? Christmas tree, Christmas tree, Christmas tree. और सेडर जो होता है बच्चों उसे कहते हैं देवदार, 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 ठीक है। तो ये वैरायटी है कौन से वन की, कौन से वन में क्रिसमस ट्री या देवदार जैसी पेड़ पाए जाएंगे। याद रखना सबसे पहली बात तो ठंडे प्रदेशों में पाए जाते हैं, ठंडे इलाकों में। तो जैसे हमारे उत्तराखंड में पाए जाते हैं ये दोनों पेड़, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ जहां पर सेवन सिस्टर स्टेट्स हैं वहां पर भी पाया जाता है क्रिसमस ट्री, देवदार वगैरह ये सब। एक्सपेंसिव, हां पहले तो फ्री था, अब बहुत एक्सपेंसिव हो गया है, लेकिन यह है कि हो जाता है। आज तो आंसर थोड़े कम ही सही आ रहे होंगे बच्चों के। B B B, temperate coniferous forest, तापमान शंकुधारी। बताइए बच्चों, एक बच्चे ने तो आंसर दे भी दिया, बिल्कुल सही है बच्चों। शंकुधारी, शंकुधारी जो वन होते हैं बच्चों वहां पर पाए जाते हैं, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। जो कोनिकल ट्री है ये एक तरह के कोनिकल, बिल्कुल बिल्कुल बेटा ये आंसर सबका सही आया है, वेरी गुड, ये आंसर लगभग सबका सही है, बहुत अच्छे बेटा, बहुत अच्छे।
थोड़ा सा ना क्या होता है कि इन क्वेश्चन पे ध्यान नहीं जाता, और मैंने ये देखा है कि एग्जाम में क्वेश्चन खूब आने लगे हैं। पहले तो एक आधा आ जाया करता था, अब तो 3 3 4 4 5 5 आने लगे हैं। अब ये एक तरह से आपका ज्योग्राफी में भी चल रहा है आप लोगों का, और इसी तरीके से ये किसमें चल रहा है, इसी तरीके से ये किसमें चल रहा है बेटा, ये चल रहा है आपका उसमें भी, ठीक है, इकोलॉजी साइंस में, ठीक है, हाँ, okay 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 okay, ठीक है। देखो याद रखना, जो गीले प्रदेश है जहां पर गीला मौसम होगा, गीला वन जिसे कहते हैं हम नॉर्मली, वेट फॉरेस्ट, ठीक है, वेट फॉरेस्ट, उसे हम कहते हैं मोन्टाना। क्या कहते हैं बच्चों? मोन्टाना फॉरेस्ट, मोन्टाना फॉरेस्ट कहा जाता है उसे, ठीक है। ये वहां पर होते हैं बच्चों, ये वहां पर होते हैं जहां पर आपका 1000 से 2000 मीटर, ठीक है, 1000 टू 2000 मीटर जहां पर क्या होगी, मतलब ऊंचाई, मतलब यहां पर जो वन है उनकी ऊंचाई इतनी होती है, 1 किलोमीटर से 2 किलोमीटर तक, मीटर कर दीजिएगा, इतनी ऊंचाई के पेड़ पाए जाते हैं बच्चों, इतनी ऊंचाई के पेड़ पाए जाते हैं, ठीक है। तो मोन्टाना फॉरेस्ट का सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका पेड़ है उसे कहते हैं ओक ट्री। क्या कहते हैं बच्चों से? ओक ट्री, याद रखिएगा, ओक ट्री। सॉरी मैंने स्पेलिंग बिल्कुल ही गलत लिख दी, OAK, oak tree. ये जो ट्री होते हैं ये पाए जाते हैं मोन्टाना। एक होता है tropical evergreen forest, tropical evergreen forest. तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है बच्चों, ये आपके वहां पाए जाते हैं जहां कम से कम 200 सेंटीमीटर वर्षा वन जो होते हैं, वर्षा वन, ये वहां पाए जाते हैं बच्चों जहां पे कम से कम 200 सेंटीमीटर वार्षिक बारिश होती है पूरे साल में, कम से कम 200 सेंटीमीटर, बहुत होती है 200 सेंटीमीटर। यहां अगर हो जाए ना आप लोगों के आसपास पता चल जाएगा, बहुत ज्यादा बारिश है, 200 सेंटीमीटर, याद रखिएगा, ठीक है। और टेम्परेचर लगभग लगभग पता है कितना बना रहता है, 15 से 36 35 डिग्री के बीच, इतना टेम्परेचर सदा रहता है, सदा, ना घटता है इससे ना ज्यादा होता है, ठीक है। तो जैसे हमारे देश में वेस्टर्न घाट है ना, पश्चिमी तट है, वो पूरा यही है बच्चों, याद रखना, पूरा वही है। इसके अलावा जयंती और खासी की जो पहाड़ियां हैं मेघालय में, वो वहां पर है, ठीक है। तो यहां का जो सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों, वो आपका एक तो बैम्बू, बांस बहुत पाया जाता है, एक महागनी नाम का वृक्ष बहुत पाया जाता है। ये क्वेश्चन आते हैं लेकिन ज्योग्राफी में ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। डिसीडस की अगर मैं बात करूं बच्चों, डिसीडस जो आपका फॉरेस्ट होता है, इसमें मैंने आपको बता दिया साल पाया जाता है, 70 से 30 70 to 300 mm यहां पर बारिश होती है। कम है, मतलब ठीक ठाक बारिश है जितनी आपके और हमारे इलाकों में होती है, ठीक है। हाँ ठीक है, सॉरी mm नहीं, मैंने mm लिख दिया, सेंटीमीटर बच्चों। इतने सेंटीमीटर बारिश जहां होती है वहां पर ही होता है। कम भी हो जाती है किसी साल, किसी साल आपका बहुत ज्यादा भी हो जाती है, ठीक है। करीब ये मान के चलिए 2 से 4 महीने बिल्कुल बारिश नहीं होती, तो हमारे तो ज्यादा है ना, 2 से 4 महीने बारिश नहीं होती, आपने देखा भी होगा, ठीक है। तो यहां का सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका पेड़ है वो एक तो टीक है और एक साल है, याद रखिएगा, टीक एंड साल है, ठीक है। हाँ ठीक है, ये मैं आपको बता रहा हूं, सॉरी साल नहीं, I am sorry, साल तो उसका है। एक तो टीक हो गया और एक होता है बच्चों आपका ये मान के चलिए आप के टीक हो गया, हाँ एक हो गया बच्चों इबोनी, इबोनी का पेड़। ये दो पेड़ आपके बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो ये कुछ वन है जो मैंने आपको बताए, कुछ वन है बच्चों, ठीक है। चलिए, एक मैंग्रोव भी होता है जहां पर दलदल के आसपास के जो इलाके होते हैं उसे मैंग्रोव कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। What is biodiversity? Biodiversity क्या है? देखो बायोडायवर्सिटी में क्या होता है बच्चों की जंतुओं की, पेड़ पौधों की, इनकी बहुत सारी क्या पाई जाती हैं, इनकी बहुत सारी वो पाई जाती हैं बच्चों, अलग अलग प्रजातियां। पेड़ पौधे कई प्रकार के होंगे, जीव जंतु कई प्रकार के होंगे। तो बायोडायवर्सिटी हमें बताती है कि एक ही जंगल में कितने अनेक प्रकार के पौधे, पेड़ और अनेक प्रकार के बच्चे जानवर। तो फ्लोरा कहते हैं पादप को, फौना कहते हैं एनिमल्स को, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? Many type of flora and many type of flora. तो पहला तो सही है। दूसरा देखिए, many types of flora from in many forest, या कई जंगल होंगे, एक ही क्षेत्र में कई जंगल होंगे और उसमें प्रकार प्रकार के जानवर और पेड़ पौधे पाए जाएंगे, ये भी ठीक है। यानी कि एक फॉरेस्ट में भी हो सकते हैं और मैनी फॉरेस्ट में भी हो सकते हैं बच्चों। Many population of one species, अब एक ही प्रकार की एक ही प्रकार की जो प्रजाति है उसके बहुत सारे जानवर, उसकी बहुत बड़ी जनसंख्या, ऐसा भी होता है किसी एक ही जंगल में, ठीक है। तो इसके सारे आंसर सही है बच्चों। ये सब बायोडायवर्सिटी को ही रिप्रेजेंट करता है, याद रखिएगा, ठीक है, बायोडायवर्सिटी को ही रिप्रेजेंट करता है। हाँ ऑल ही होगा। Good morning, good morning Ranjan, ठीक है। सत श्री अकाल, सत श्री अकाल सतिंदर, ठीक है। The most appropriate description about biosphere reserve is, अब आपने देखे होंगे बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं, जैसे उत्तराखंड का एक है Govind national park. Govind national park जो है वो एक बायोस्फीयर रिजर्व है। तो वहां पर क्या कर रहे हैं आप, किसी इकोलॉजी को रिजर्व कर रहे हैं कि भैया इस क्षेत्र के बहुत सारे जानवर हैं, बहुत सारे पेड़ पौधे हैं और इस क्षेत्र में आम लोगों का आना जाना बिल्कुल मना है, तो उसे रिजर्व कर देते हैं, ठीक है, तो अब इसका उद्देश्य या इसका एग्जैक्टली काम क्या होता है? The affected area of deforestation, यानी कि आप उस क्षेत्र को कंजर्व करेंगे जहां पर डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, यानी कि वनों की कटाई से प्रभावित क्षेत्र जो है, या फिर बायोगैस प्रोड्यूसिंग एरिया, यानी कि वो एरिया जहां पर बायोगैस बन रही होगी उसे बायोस्फीयर रिजर्व कहते हैं, या फिर studies area of sustained growth and development, ठीक है, ठीक है, यानी कि जहां पर आप सतत विकास कर सकते हैं किसी चीज का और बच्चों उसकी ग्रोथ कर सकते हैं, यानी कि किसी पर्टिकुलर एरिया को प्राकृतिक तौर पर उसका विकास करना, यह कहलाता है। या रिजर्व ऑफ मिनरल शॉर्टेज, यानी कि जो खनिज लवण, जो खनिज जो है वो कम पड़ जाते हैं उनके स्टोरेज को कहते हैं। तो आप समझ ही रहे होंगे बच्चों, बायोस्फीयर का जो आपका सही आंसर है बायोस्फीयर रिजर्व, वो ये होता है। क्या करते हैं, मान लीजिए कोई जंगल है, बहुत बड़ा ही जंगल है, ठीक है, मान लीजिए बहुत बड़ा कोई जंगल है, हेलो, हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ ठीक है, हो गया हो गया बच्चों, हो गया। फिर से बता देता हूं, भारत में ड्यूगोंग बहुत ही विलुप्त प्राय जीव है, बहुत दुर्लभ है, इसे हम समुद्री गाय कहते हैं ड्यूगोंग को। तो ये पूछा है कि भारत में ये कहां पाया जाता है या इसकी बायो रिजर्व साइट कौन सी है जहां पर इसे रिजर्व कर दिया गया है। चलिए ओके, मन्नार, ए ए ए, बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, Gulf of Mannar. Gulf of यानी मन्नार की खाड़ी में, ठीक है, मन्नार की खाड़ी में जो समंदर है, जो खाड़ी है वहां की, वहां पर आपका ड्यूगोंग पाया जाता है। इसे सी काउ भी कहते हैं, यानी कि समुद्री गाय भी कहते हैं। याद रखना बहुत ही दुर्लभ प्रजाति है और इंडेंजर्ड स्पीसीज है, यानी कि खतरे में जो आ चुकी है, ये धीरे धीरे गायब हो रहे हैं, इनकी संख्या कम हो रही है, ठीक है। तो जो है इसको यूएन ने इंडेंजर्ड स्पीसीज का जो है तमगा दे दिया है बच्चों। तमिलनाडु, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड वेरी गुड। अगला question, how many Ramsar convention sites have been enlisted from India so far? Bharat में अब तक कितने रामसर जो कन्वेंशन है बच्चों उसके तहत कुछ साइट को चिन्हित किया गया है, मार्क किया गया है, तो कितनी साइट है? याद रखना बच्चों, रामसर जो आपका कन्वेंशन होता है, रामसर कन्वेंशन, इसे में वेट लैंड्स जो होती हैं उनको चिन्हित किया जाता है पूरे विश्व में। ये यूएन का ही एक जो है वो है बच्चों आपकी सप्लीमेंट्री, ठीक है, वेटलैंड यानी कि दलदल, दलदली क्षेत्र जो है बच्चों उन्हें चिन्हित किया जाता है, क्योंकि दलदली क्षेत्र में याद रखना बहुत ही जबरदस्त बायोडायवर्सिटी पाई जाती है। जहां दलदल है वहां पर पानी है, जहां पानी है याद रखना वहां हर प्रकार का जीव आने की कोशिश करता है, हर प्रकार का पौधा वहां पर उगने की कोशिश करता है। तो कितनी है बच्चों? ये देखिए, उत्कर्ष ने 74 कहा, अर्जुन ने 64 कहा, अनिल ने 54, सबके अलग अलग आंसर है बच्चों। 74 हो गया है सर, 74, उत्कर्ष कहने 74 हो गया है। क्वेश्चन अपडेटेड नहीं है, क्वेश्चन अपडेटेड नहीं है बच्चों। राम सर की साइट पे तो अब तक 54 ही दिखा रहा है, सॉरी 64 ही दिखा रहा है। अगर आप अभी भी वेबसाइट देखोगे इंडिया में कि कितनी रामसर साइट्स हैं तो 64 हैं बच्चों, 64 हैं, याद रखना। अभी भी मेरे ख्याल से 10 और छांट ली गई होंगी, अब तक डॉक्यूमेंटेशन नहीं हुआ होगा। ओके, तो 60 74 हो सकता है, लेकिन 64 अभी तक कंफर्म है जो साइट है, ठीक है। मैंने बल्कि कल चेक भी किया था वेबसाइट पर, इस तरह के क्वेश्चन को तो सीधे इनकी वेबसाइट से चेक करो ना, तो वहां 64 दिखा।
64 प्लस 11 हुए हैं, यानी कि अभी हुए नहीं, क्योंकि वहां पर फिर आपका 75 दिखा देता। चलिए खैर, ठीक है, आप एक बार देख लीजिएगा इस क्वेश्चन को, मेरे ख्याल से तो 64 ही है, बट स्टिल हाँ हो सकता है एक एक दिन का फर्क पड़ जाता है इनमें, तो एक एक दिन का, ठीक है। मैं अब चलिए अभी भी देख लेता हूं, बल्कि आप लोगों को दिखा देता हूं मैं। चलिए देख लेते हैं, देख लेते हैं बच्चों, रामसर साइट अपडेटेड न्यूज रहना चाहिए, रहना चाहिए बच्चों हर हालत में। इनकी अपनी वेबसाइट कहाँ है? अपनी वेबसाइट, एक सेकंड, हाँ ये है .org, ठीक है। यहां मैं डाल देता हूं इंडिया, यहां मैं डाल देता हूं इंडिया। हाँ ये देखो, India currently has 64 site designated as wetlands of international importance, ठीक है। तो देखो वेबसाइट पे ही गया हूं मैं, उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, वहां मैंने आप लोगों को दिखा दिया, लगभग 64 दिखा रहा है, ये देखिए 64 दिखा रहा है बच्चों, है ना, 64 अब दिखा रहा है। बताओ क्या करें अब, हो सकता है कुछ नई अपडेट, वैसे इस पे सबसे पहले अपडेट होगा ना जो कुछ भी आएगा, तो अभी 64 ही है I think. Okay चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा, ठीक है। तो यहां पर हमारा आंसर भैया 64 ही होगा अभी तो, बाकी देखते हैं, बाकी देखते हैं बच्चों क्या होता है, ठीक है। 64 जस्ट अनाउंसमेंट नहीं अनिल, असल में ऐसा है कि वेबसाइट पे अपडेट जिस दिन हो जाएगा उस दिन होगा, अभी अनाउंस किया है तो वेबसाइट पे हो सकता है एक दो दिन हो जाए, ठीक है। चलिए 75, अच्छा चलिए खैर हो सकता है, वैसे ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता, हो सकता है नए और आ गए हो, 11 कह रहे हैं आप तो 11 नए आ गए हो। चलिए खैर देख लीजिएगा ऐसे क्वेश्चन को। The headquarter of UNEP, United Nation Environment Programme, United Nation Environment Programme जो है उसका हेडक्वार्टर कहां है? The Hague, ठीक है, नीदरलैंड में, नैरोबी केन्या, वाशिंगटन DE नहीं है बच्चों, DC है, Washington DC, Washington DC America, New York ये भी अमेरिका है, यूएस से है बच्चों। चलिए बताइए कहां है?
भाई मैं अगर होता मैं तो 64 ही लगाता अभी, क्योंकि वेबसाइट पे है ना, क्योंकि क्लेम करना भी आसान है ना, आप किसी न्यूज़पेपर की कटिंग नहीं दिखा सकते क्लेम करने में। हाँ, रामसर वेबसाइट की आप पूरी इंफॉर्मेशन दिखा सकते हैं कि देखिए सर इस डेट को यही डला हुआ है, तो मैं तो 64 ही आंसर लगाता। हाँ बिल्कुल सही बच्चों, इसका आंसर होगा नैरोबी केनिया। यूएनईपी का हेडक्वार्टर नैरोबी और केनिया में है, the Hague में नहीं है बच्चों, नहीं नहीं, the Hague में है International Court of Justice, the Hague में नहीं। इसका आंसर होगा नैरोबी केनिया। अरे भैया पर्यावरण से संबंधित है तो आपको अफ्रीकन कंट्रीज में ही खोलना पड़ेगा अपना हेडक्वार्टर। ओके चलिए अगला question, Which of the following has not been included in classification of IUCN list of threatened species? इनमें से कौन सी कैटेगरी, ठीक है, IUCN list जो बनाती है किसकी, जो खतरे में आ चुकी है प्रजातियां, उनकी एक लिस्ट बनाती है, तो कौन सी कैटेगरी इनमें से नहीं होती? क्रिटिकली इंडेंजर्ड, गंभीर खतरे में जो चल रही है, ठीक है, गंभीर खतरे में, जैसे कि गिद्ध, वल्चर, ये बहुत गंभीर खतरे में, ये लगभग गायब ही होते जा रहे हैं लगभग। हार्मफुल, जो नुकसान पहुंचा सकती है। इंडेंजर्ड, जो खतरे में है, जैसे कि टाइगर, ठीक है। एंड वल्नरेबल, यानी कि जिनकी हालत बहुत खस्ता है, बहुत खस्ता है, जैसे कि ऊद बिलाऊ, ठीक है। अब याद रखना सिर्फ जानवर नहीं, पेड़ों के लिए भी होती है, लेकिन इतना खैर मुझे भी नहीं पता कौन कौन से पेड़ अब कम हैं या ज्यादा हैं, ठीक है। तो कौन सी कैटेगरी ऐसी नहीं है जिसे IUCN जो कि निकालती है थ्रेटेंड स्पीसीज, जिन इस प्रजाति को खतरा है, उनकी लिस्ट में कौन सी कैटेगरी नहीं आती है? तो याद रखना बच्चों, हार्मफुल, किसी को नुकसान पहुंचाने वाली। अब भाई शेर है, शेर किसी इंसान को तो मार ही देगा ना अगर सामने आ गया, तो ऐसा थोड़ी है कि उससे हम उसे इंडेंजर कर देंगे। तो इसका सही आंसर होगा बच्चों हार्मफुल। वनरेबल भी है बच्चों, ऊद बिलाव वगैरह है जैसे, एंडेंजर्ड आपका टाइगर है, और क्रिटिकल इंडेंजर्ड वल्चर है बच्चों, याद रखना। हाँ, International Union for Conservation of Natural Resources, बिल्कुल सही बेटा, यही है इसके सतिंदर, वेरी गुड। अगला question, what is Siberian ibex? याद रखना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन ना, दो एग्जाम में आया, कमाल की बात है, ये दो एग्जाम में मैंने देखा है, एक तो रेलवे का एग्जाम था और एक डिफेंस का कोई एग्जाम था, ठीक है। साइबेरियन आइबेक्स क्या होता है बच्चों? साइबेरियन आइबेक्स क्या होता है बच्चों? ये देखिए, ये होता है साइबेरियन, बहुत ही शानदार जीव है, है तो कहने को बकरा, तो हमारे यहां तो बकरे को मजाक में लेते हैं ना, लेकिन बच्चों याद रखना साइबेरिया में ये बकरा पाया जाता है और उसके सींग इतने जबरदस्त लगते हैं कि इसका शिकार होने लगा है बहुत ज्यादा, मतलब लोग इसे खाते नहीं, खाते होंगे, लेकिन इसके सींग के लिए इसका ज्यादा शिकार होने लगा। इसके सींग बड़े खूबसूरत हैं, बहुत सुंदर है।
तो ये आपका एक तरह की बकरी है, टॉल एंड हैवी गोट्स, बहुत ये मान के चलिए घोड़े जितनी ताकतवर, बहुत लंबी चौड़ी होती है, इसके ऊपर बैठ के सवारी तक कर लो आप। लेकिन इसके सींग जो है वो बहुत सुंदर है, तो इसके सींगों की वजह से अब भाई जानवर ना अपने कुछ अच्छी चीजों की वजह से बहुत ज्यादा एंडेंजर्ड हो गए, जैसे हाथी के दांत, ठीक है। अब तंजानिया एक वो है देश जहां पे हाथी, सैकड़ों हाथी एक दिन में निपटा दिए जाते थे उनके दांतों के लिए, ठीक है। इसी तरह इसके सींगों के लिए इसे निपटा दिया जाता होगा। हाँ माउंटेन, ये पहाड़ी बकरा है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है, पहाड़ी बकरा है। और बहुत सारे ऐसे जानवर हैं जैसे हमारा कस्तूरी मृग है, मस्क डियर, अपनी खुशबू के लिए, तो सिर्फ शिकार इनका इस वजह से हो जाता है, ठीक है। अगला question, which of the following is an endangered species, इनमें से कौन सी प्रजाति अभी खतरे में है? Black buck, blue sheep, Gangetic dolphin, mithun. Endangered species का मतलब है खतरे के निशान से नीचे आ चुकी है इनकी संख्या। क्रिटिकल एंडेंजर्ड है, देखिए कुछ लेवल होते हैं, एक तो होते हैं बच्चों आपके वनरेबल, ठीक है, एक तो होते हैं आपके वनरेबल, एक होती है आपकी बच्चों एंडेंजर्ड, और एक होता है बच्चों क्रिटिकली एंडेंजर्ड, क्रिटिकली, ठीक है। यहां तक है, मतलब जब यहां पर होगी संख्या तो समझ जाना कि इनके ऊपर ध्यान देने की जरूरत है, इनकी हालत बेकार होती जा रही है। एंडेंजर्ड क्या है बच्चों आपका? एंडेंजर्ड क्या है बच्चों आपका? एंडेंजर्ड वो प्रजातियां हैं जिन पे बहुत ज्यादा अब वो संकट आने लगा, जैसे हमारे देश में टाइगर है, जबकि कहने को टाइगर हमारे यहां सबसे ज्यादा है। एशियाटिक लॉइन भी एंडेंजर्ड है हमारे यहां, और एक क्रिटिकली एंडेंजर्ड है जैसे गिद्ध, गिद्ध, वल्चर्स, ये तो बिल्कुल ही गायब हो गए। आपने भी नोटिस, आपने तो नहीं, खैर हमारी जनरेशन तक हमने देखे हैं गिद्ध, लेकिन आप लोग भी बहुत कम देख पाए होंगे गिद्ध। उल्लू, ये बिल्कुल क्रिटिकल इंडेंजर्ड में है। और बल्कि और बहुत सारी चीजें हैं जैसे सफेद मोर, वो भी गिने चुने हैं, सफेद शेर, वो भी गिने चुने हैं। तो इनमें से बच्चों को पूछ रहा है ब्लैक बक, ये तो सलमान खान की वजह से इंडेंजर्ड हो गए। Blue sheep is the correct answer. अब आप कहेंगे बाबा ब्लैक शीप, बाबा ब्लू शीप। ब्लू शीप ये एक्चुअली ब्लू कलर की नहीं होती, मैं आपको दिखाऊं अगर, ये ऐसी होती है, ये देखिए, ये है ब्लू शीप, इसे हम भराल कहते हैं, ब्लू शीप, ठीक है। ये भी अपने सींगों के लिए मर रही है बेचारी, ठीक है। इसी तरीके से एक असम साइड एक भैंसा पाया जाता है जिसका नाम होता है गयाल, ठीक है। और इसका एक और नाम होता है बच्चों, उसे हम कहते हैं मिथुन, ये वो मिथुन चक्रवर्ती मत समझ लेना, ये भी मिथुन है। अब ये जो मिथुन है, इसका नाम मिथुन ही होता है, ये भी अपने सींगों की वजह से जो है बड़ा तकलीफ में है भाई, मतलब खूबसूरत होना ही कयामत होगी अब तो, ये वो वाली बात है। ये अपने सींगों के लिए देखिए कितने सुंदर सींग लगते होंगे। इसी तरह से साइबेरियन आईबैक्स, तो इसका यहां पर तो सही आंसर ब्लू शीप है बच्चों, याद रखना। ये भी आपका वनरेबल हो गया है, इसकी भी संख्या घटती जा रही है बहुत। असम सरकार, असम नागालैंड इस साइड, असम सरकार ने इसके लिए अब राज्य स्तरीय प्रोग्राम चलाया बहुत जबरदस्त। गैग्नेटिक डॉल्फिन, गंगा में पाए जाने वाली डॉल्फिन, ये भी भैया आपकी इंडेंजर्ड है, ठीक है, ये भी आपकी इंडेंजर्ड है। ब्लैक बक, ये भी, ये सारे हैं इंडेंजर्ड, लेकिन सब इनमें ये कंप्लीटली इंडेंजर्ड है, ये रेड लिस्ट में आ चुकी है, याद रखना, ठीक है। तो ये देख रहे हैं आप, अपने सींगों की वजह से, अपने दांतों की वजह से, किसी की खाल की वजह से जानवरों का बड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है बच्चों। हाँ, मिथुन राशि में इसी का फोटो होता है, बिल्कुल सही, ये बड़ी अच्छी बात पकड़ी आपने, ठीक है। तो चलिए बच्चों, आज की क्लास में इतना ही, अब हम अपने नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे, ठीक है। काफी हमने कुछ चीजें डिस्कस करी आज, बड़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन किए, ठीक है। तो मिलते रहेंगे, जितने भी प्लीज नए स्टूडेंट हैं वो ज्यादा से ज्यादा बच्चे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, क्योंकि इन क्वेश्चन की पीडीएफ बिल्कुल फ्री वहीं मिल रही है और सारे कोर्सेज की जानकारी भी वही है बच्चों, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you very much and all the best.